नमस्कार दोस्तों, स्वागत है। तो एग्जाम से पहले ऐसे कौन से क्वेश्चंस हैं जिन्हें आप रिवीजन करके जाएंगे, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस यहाँ पर हम आपको बताएंगे जो एग्जाम से पहले आपको रिवीजन करने चाहिए। BANC 134 है इस सब्जेक्ट कोड का नाम, और आपको पता है इस सब्जेक्ट कोड की खास बात क्या है। ये सब्जेक्ट कोड बात करता है आपकी, आप कह सकते हैं बी ए जी कोर्स के अंतर्गत आता है किसके, ANTHROPOLOGY के अंदर। BANC 134 fundamentals ARCHEOLOGICAL ANTHROPOLOGY. ARCHEOLOGICAL का मतलब तो आप सभी को पता ही होगा, आर्कियोलॉजिकल बोले तो पुरातात्विक, पुरातात्विक जो आपका क्या है, मानव विज्ञान है, उसे आपकी बात यहाँ पर करेंगे, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो मैं आपको यहाँ पर बताने की कोशिश करूंगा। साथ साथ एक चीज़ देखेंगे आप कि इस एग्जाम को 3 घंटे में अटेम्प्ट आपको करना होगा और 100 नंबर में आपको क्या करना होगा, इस एग्जाम को अटेम्प्ट करना होगा। साथ के साथ कुल 5 प्रश्नों के उत्तर यहाँ पर आपको देने पड़ेंगे। डन। सभी प्रश्नों के अंक समान यहाँ पर होंगे। साथ साथ प्रत्येक खंड में से आपको दो-दो प्रश्न करने होंगे। 20 नंबर वाला जो क्वेश्चन है वो 400 शब्दों में और 10 नंबर वाला क्वेश्चन आपको 200 शब्दों में अटेम्प्ट करना होगा। बात करते हैं मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन जो एग्जाम से पहले रिवाइज हो जाने चाहिए। पुरातात्विक मानव विज्ञान क्या होता है? पहला क्वेश्चन है पुरातात्विक मानव विज्ञान क्या होता है। पहला क्वेश्चन डायरेक्टली आपसे डेफिनेशन पर यहाँ पर पूछ लिया गया है। फिर भारत में प्राग ऐतिहासिक, प्राग ऐतिहासिक के इतिहास और विकास का वर्णन कीजिए। आपको पता है प्रागैतिहासिक इतिहास उसे कहते हैं जिसके कोई भी लिखित साक्ष्य उपलब्ध ना हो। ऐसा इतिहास जिसके कोई लिखित साक्ष्य या फिर एविडेंसेस क्या हो, उपलब्ध ना हो, है ना, ऐसे इतिहास को क्या कहते हैं, प्रागैतिहासिक काल कहते हैं दोस्तों। क्लियर। फिर आता है पुरातात्विक मानव विज्ञान क्या है भाई। पुरातात्विक मानव विज्ञान का मतलब यह है जब पुरातत्व यानी पुरानी वस्तुओं के बेस पर हम क्या करें, मानव का अध्ययन करने की कोशिश करें, मानव को समझने की कोशिश करें, ऐसे विज्ञान को हम क्या कह देते हैं, पुरातात्विक मानव विज्ञान कह देते हैं। पुरातत्व में उत्खनन के विभिन्न प्रकारों का वर्णन कीजिए। पुरातत्व के अंदर जो उत्खनन होता है इसके कौन-कौन से प्रकार आपके होते हैं, वो बात आपको यहाँ पर पता चल गई होगी। ठीक, इसके अलावा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव विकास में चतुर्थ महाकल्प काल के महत्व पर चर्चा कीजिए। मानव विकास में कौन सा, मानव विकास में बहुत सारे महाकल्प काल होते हैं, उनमें से कौन सा पूछा है आपसे, चतुर्थ महाकल्प काल आपसे यहाँ पर पूछ लिया गया है। ठीक है, यहाँ पर जो टिप्पणी का क्वेश्चन आता है उसको देखिए। फलक यानी ब्लेड उपकरण क्या होते हैं, आपको पता है पत्थर से आप कह सकते हैं नुकीले, अ, उस समय क्या बनाए जाते थे, औजार बनाए जाते थे, हथियार बनाए जाते थे एक समय पे। स्पेशली आप बात करें तो पुरा पाषाण काल या फिर मध्यम पाषाण काल की, तो हथियार जो बनाए जाते थे उसमें आप एक चीज़ देखेंगे, आप कहेंगे सर क्या, उसमें हम एक चीज़ ये देखेंगे कि जो ब्लेड तकनीक होती थी उसका इस्तेमाल किया जाता था, ब्लेड रूपी हथियार यहाँ पर बनाए जाने लगे थे। ठीक है, भारत में नवपाषाण संस्कृति, देखिए रिपीटेड क्वेश्चन एग्जाम में बार-बार छपता है। भारत में 3 प्रकार की संस्कृति रही है, जिनमें से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में डेली आएगा, है ना, 100% आना ही आना है। पूरा पाषाण काल हो गया आपका, और मध्य पाषाण काल हो गया, और नवपाषाण काल हो गया। इनमें से एक काल का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आज देखने के लिए मिलेगा। त्रियुग प्रणाली क्या होती है, त्रियुग प्रणाली क्या होती है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में इस बार छपने की संभावना है। डन।
पुरातत्व में सापेक्ष काल निर्धारण की विभिन्न विधियां। आप बताइए पुरातत्व विज्ञान में आपको पता है जो भी नया एविडेंस मिलता है उसके टाइम पीरियड को डिटरमाइन हमें करना पड़ता है, हमें ये देखना पड़ता है कि इसका टाइम पीरियड क्या हो सकता है, इसके काल को निर्धारण हमें करना पड़ता है। उस काल निर्धारण के कौन कौन से मेथड्स हैं, कौन कौन सी विधियां हैं, वो आपसे यहाँ पर पूछी गई है। जैसे आपने कार्बन डेटिंग मेथड सुना होगा, कार्बन की सहायता से हम ये जानने की कोशिश करते हैं दोस्तों कि किस प्रकार या किस समय का ये आप कह सकते हैं पुरातात्विक वस्तु रही होगी। जो मैं आपसे कह रहा था वही बात है कि नवपाषाण और मध्य पाषाण काल की संस्कृतियों के बीच में आप कह सकते हैं उनके उपकरणों की बात करनी है। पाषाण उपकरण, पाषाण उपकरण का मतलब होता है पत्थर के औजार, आप कह सकते हैं पत्थर के उपकरण जो होते हैं या फिर पत्थर के औजार जो होते हैं उन्हें हम कहते हैं पाषाण उपकरण। समझ में आई कहानी? चलिए, मानव विकास में पुरातात्विक स्थल दमनिसी के महत्व का वर्णन कीजिए। मानव विकास में कौन सा पुरातात्विक स्थल दमनिसी, दमनिसी का महत्व आपको बताना है, उसका वर्णन आपको करना है, ठीक है। फिर आता है आपका लास्ट क्वेश्चन, बिल्कुल सही, एट्थ क्वेश्चन जो है आपका संक्षिप्त टिप्पणी इस पर करनी है आपको। पुरातत्व का अनुप्रयोग, एप्लीकेशन ऑफ आर्कियोलॉजी क्या इस्तेमाल होता है, ये डायरेक्ट बेसिक क्वेश्चन आपसे पूछा है। सिरेमिक, सिरेमिक टेक्निक जो होती है आपकी मृत्तिका टेक्निक जिसको कहते हैं, या फिर वृक्ष वलय कालक्रम क्या होता है, ये सभी क्वेश्चन ANTHROPOLOGY, ह्यूमन नृवंश विज्ञान आप कह सकते हैं, या फिर ANTHROPOLOGY के अंतर्गत आते हैं। तो ये जो पेपर आपके सामने मैंने ओपन किया था, ये पेपर आपने देखा होगा, ये पेपर था आपका कौन से सेशन का, आप कहेंगे सर ये पेपर था हमारा जून 2023 का। अब बात करेंगे इसके बाद के बिल्कुल लेटेस्ट पेपर की, दिसंबर 2023 के पेपर की, जिसमें से मैं आपको रिपीटेड क्वेश्चन यहाँ पर बता दूंगा और इन्हें आप एग्जाम से एक घंटा पहले आप रिवाइज करके जाएंगे। डन। देखिए तो यह है दिसंबर 2023 का पेपर। इसमें आप एक चीज नोटिस करेंगे कि पैटर्न तो सब कुछ सेम है, पर क्वेश्चन भी यहाँ पर आपको काफी सेम देखने के लिए मिलेंगे। अन्य विषयों के साथ मानव विज्ञान का संबंध बताइए, जो मानव विज्ञान की कौन सी शाखा है, पुरातात्विक मानव विज्ञान जो है दोस्तों, इसका संबंध अन्य विषयों और अनुशासनों के साथ क्या है, यानी इसका संबंध एसएसटी से क्या है, हिस्ट्री से क्या है, एसएसटी के सभी विषयों से, हिस्ट्री से इसका संबंध क्या है, इकोनॉमिक्स से इसका संबंध क्या है, सभी से इसका लगभग संबंध क्या है, वो आपसे यहाँ पर पूछा गया है, ठीक है। तो अन्य डिसिप्लिन से रिलेशन का क्वेश्चन कई बार एग्जाम में देखने के लिए मिला है। पिछली बार आपसे पूछा था नवपाषाण काल के उपकरण और मध्यपाषाण काल के, अब की बार पूछा है पुरापाषाण काल के प्रमुख उपकरण कौन-कौन से थे, उनके प्रकार भी बताना है, उन्हें बनाने की टेक्नोलॉजी भी बतानी है। अभी मैंने आपको एक ब्लेड टेक्निक तो बताई ही थी, कौन सी टेक्निक, ब्लेड टेक्निक, पता है ना। पुरातात्विक अध्ययनों में अन्वेषण कितने प्रकार के होते हैं, जब भी कोई पुरातात्विक खोज की जाती है, पुरानी वस्तु की खोज की जाती है, तो उसमें जो अन्वेषण होता है वो कितने तरीकों से किया जाता है। ये हो गया क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर, क्लियर। फिर आता है आपका निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणियां कीजिए। पुरातात्विक वस्तुओं का क्या करना है, संरक्षण करना है। एंथ्रो आर्कियोलॉजी, एंथ्रो आर्कियोलॉजी का मतलब क्या होता है दोस्तों, एंथ्रो आर्कियोलॉजी का मतलब होता है, फिर एथनो आर्कियोलॉजी का मतलब जो होता है वो वही है आपका जो इसकी बेसिक डेफिनेशन हमने ANTHROPOLOGY में पढ़ी है। फिर आता है रेडियो कार्बन मेथड, आपको पता है रेडियो कार्बन डेटिंग मेथड काल निर्धारण का एक तरीका होता है, ये बात तो आपको मैंने बताई थी, रिपीट क्वेश्चन।
ठीक, फिर आता है आपका पुरातात्विक स्थल। एक पुरातात्विक स्थल है जिसका नाम है क्या, अत्रिपक्कम। अत्रिपक्कम का विवरण आपको देना है, यहाँ से क्या क्या पुरातत्व विज्ञान से संबंधित मिला है। यूरोप की मध्य पाषाण संस्कृति पर चर्चा कीजिए। देखिए मध्य पाषाण संस्कृति भारत की नहीं यूरोप की बात हो रही है। सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। बिल्कुल आप कह सकते हैं लड्डू क्वेश्चन ये है, है ना, क्योंकि ये क्वेश्चन तो हम बिना आप कह सकते हैं इस सब्जेक्ट को पढ़े भी क्या कर सकते हैं, अटेम्प्ट कर सकते हैं। जैसे कि आपको पता होगा सिंधु घाटी सभ्यता, इट मीन्स आप कह सकते हैं कि सर सिंधु घाटी सभ्यता का यहाँ पर सीधा सा मतलब है नगर नियोजन प्रणाली, आप कह सकते हैं पक्की ईंटों का इस्तेमाल, गृह स्थापत्य अच्छा था और सिंचाई के साधन अच्छे थे। साथ साथ आपने देखा होगा कि वहाँ पर कुओं की संख्या बहुत अच्छी थी, मतलब जल व्यवस्था, जल निकासी प्रणाली अच्छी थी, विशाल स्नानागार वहाँ पर देखने के लिए मिलते हैं। ठीक है, महापाषाण संस्कृति जो है दोस्तों ये हो गया आपका क्या, रिपीट क्वेश्चन। नवपाषाण प्रशस्तर उपकरण, प्रशस्तर उपकरण का मतलब वही होता है, प्रशस्तर मतलब पाषाण उपकरण। ठीक है दोस्तों, फिर आता है आपका स्तर विज्ञान, स्ट्रेटोग्राफी क्या होता है, ये भी पुरातत्व का एक मेथड के रूप में जाना जाता है। समझ में आया या नहीं आया? आप कहेंगे बिल्कुल सर। इन दो पेपर्स की सहायता से आपने यहाँ पर मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन जान लिए हैं, इन्हीं को आप रिवीजन करें, इन्हीं को क्या करें आप ज़्यादा से ज़्यादा समझने की कोशिश करें। धन्यवाद दोस्तों।